हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट लेटेस्ट वीडियोज है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए है, तो अगर आप चाहो तो इन सभी वीडियोज़ को भी स्टडी कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रॉब्लम के बारे में जो कि मैं चेक कर रहा हूँ कि रिटेल इन्वेस्टर में बहुत ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रही है। देखिए Stock Market में मैंने आप लोगों को बताया कि मल्टीपल शेयर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, अलग-अलग कंपनियाँ देखने को मिलेगी। एंड हर एक जो स्टॉक रहता है ना उसका एक यूजुअली आप लोगों को एक बेसिक नेचर देखने को मिल जाता है कि वो कंपनी एग्जैक्टली है क्या। बेसिक नेचर मतलब आप चेक कर सकते हो वो कंपनी बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकती है, या फिर आप चेक कर सकते हो वो कंपनी बिल्कुल फ्लैट परफॉर्मेंस देता है, फिर तेज़ी दिखाता है, फिर उसके बाद कंसोलिडेट करता है, फिर तेज़ी दिखाता है। ऐसे भी स्टॉक आपको देखने को मिलेंगे। एंड कुछ कंपनी ऐसी भी रहती है जो कि बहुत बड़ा उनके नाम है बट उनका जो पेस रहता है वो कंपैरेटिवली हम लोग को स्लो भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो इस वीडियो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे देखी है, इसके पहले भी मैंने इससे रिलेटेड मल्टीपल टाइम्स वीडियो बनाया है कि इसका बेस्ट एग्जांपल, मतलब आपको एग्जांपल देकर यहाँ पे चीज़ें क्लियर करवाना चाहूँगा। जैसे मैंने आपको बताया है कि अगर आप कोई भी गाड़ी लेते हो, कोई भी गाड़ी, अगर हम लोग यहाँ पे फोर व्हीलर की बात करें तो आपकी रिक्वायरमेंट क्या है उस गाड़ी के चलते, वो भी तो इम्पॉर्टेंट है। मतलब अगर आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल 5 लाख की गाड़ी लेते हो एंड अगर आप 50 लाख की गाड़ी के फीचर्स उसमें एक्सपेक्ट करते हो कि मिल जाए, तो फिर वो तो हो नहीं सकता ना। तो ये यही गाड़ी खरीदने का मतलब क्या है कि कोई भी शेयर खरीदने से पहले भी आप लोगों ने वो उस कंपनी के नेचर के बारे में, उस स्टॉक के फीचर के बारे में थोड़ा बहुत आपको बेसिक अंदाज़ा वहाँ पे होना चाहिए। मैं चेक करता हूँ कि यहाँ पे लोग क्या करते हैं कि जो स्लो पेस स्टॉक वाले रहते हैं कंपनियाँ, उनमें निवेश करते हैं एंड एक्सपेक्ट करते हैं कि उनमें माइक्रो कैप जैसे रिटर्न्स मिल जाए, स्मॉल कैप जैसे रिटर्न्स मिल जाए, जो कि हार्डली किसी, मतलब बोलते हैं ना, हज़ार में से किसी एक स्टॉक में ऐसी चीज़ें हो सकती है। बट देखा गया तो आप पहले ही स्लो स्टॉक्स में निवेश करोगे तो फिर उसमें तेज़ रिटर्न कैसे बनेंगे। एंड यही गलतियां बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे की है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ wipro, अभी क्या wipro खराब कंपनी है? नहीं। wipro किन लोगों को पसंद आता है? जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, वो wipro में यहाँ पे निवेश करते हैं। एंड wipro क्या निवेश करने का तरीका कैसे है आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे, मतलब निवेश करने के बाद रिटर्न देने का तरीका बोनस के थ्रू होता है। अगर आप wipro का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो आपको लगेगा सर ये क्या रिटर्न है, 2800% के रिटर्न्स, इससे कौन से, कौन व्यक्ति अमीर बन सकता है? तो आपको पता ही है कि wipro ने कितने लोगों को क्या अमीर बनाया है यहाँ पे। तो यहाँ पे बोनस दिया है करके, अगर यहाँ पे 13 बार बोनस नहीं होता तो wipro छोड़ दीजिए, ये 4000 मतलब चा-, चार सौ, चार हज़ार नहीं, ये लाख में शेयर का प्राइस आप लोगों को देखने को मिल सकता था। तो सिर्फ परसेंटेज नहीं देखना है, उसके बीच में 13 बार बोनस भी हुआ है। तो बताने का मकसद क्या है यहाँ पे दोस्तों कि wipro स्लो चलता है। ये आप मेरा कोई भी वीडियो अगर आप यूट्यूब के ऊपर जाओगे एंड wipro से रिलेटेड नाम सर्च करके SMKC अगर आप लिखोगे एंड कोई भी वीडियो ओपन करके देख लेना, पुराना सा पुराना 2 साल 3 साल 4 साल वाला पुराना वीडियो भी ओपन करके देख लेना, आपको ये एक वार्निंग हमेशा मिली होगी कि wipro ये स्लो चलता है। प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि लोग बोनस तेरह बार बोनस दिया ये देखकर उसको खरीद लेते हैं एंड बाद में फील करते हैं कि वो ट्रैप हो गए करके। आप ट्रैप नहीं हुए, wipro जैसी कंपनी ये स्लो चलती है। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। और ऐसे ही कुछ कंपनियां मैं आपके सामने रखने वाला हूं जिनकी रफ्तार है वो कंपेरेटिवली स्लो रहती है। देखिए ये जो कंपनियां होती है ना ये बुरी नहीं होती, इनमें रिटर्न कमाने का जो तरीका है ना वो अलग लेवल का होता है। उसके ऊपर मैं अलग सा वीडियो बना दूंगा। जो बड़े इन्वेस्टर है ना वो कोई बेवकूफ़ नहीं है इन कंपनीज में निवेश करने के लिए, वो कैसे पैसे इसमें लगाते हैं और कमाते हैं वो भी मैं उसकी ट्रिक आपको यहाँ पे बताऊंगा। हाँ, नो डाउट उसके लिए बहुत ज़्यादा पैसों की रिक्वायरमेंट होती है, छोटी पूंजी के चलते बड़ा पैसा बनाना उसमें थोड़ा मुश्किल यहाँ पे हो सकता है। तो उसकी बाद हम लोग किसी और वीडियो में करेंगे Stock Market Classes के ऊपर, अगर कभी मुझे टाइम मिला तो वहाँ पे हम लोग उस वीडियो को कवर जरूर करेंगे। सो ये ऐसे स्लो स्टॉक्स है दोस्तों जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि ये खराब नहीं है, बट यहाँ पे जिनके पास बहुत ज़्यादा पूंजी है वो इनमें निवेश करते हैं। तो अगर आपके पास लिमिटेड पूंजी है तो शायद से आप अगर आप इनको अवॉइड करोगे तो भी आप पे चल जाएगा। इसका अर्थ ये नहीं ये खराब है करके, इनमें से कई स्टॉक खुद के मेरे पोर्टफोलियो में भी है, बट मेरी रिक्वायरमेंट क्या है कि कंपनी आराम से मेरा सेफली पैसे को ग्रो करे, चल जाएगा। सो चलिए कौन कौन से वो कंपनीज है, जैसे कि अल्ट्राटेक सीमेंट। अल्ट्राटेक सीमेंट क्या घटिया कंपनी? अरे सीमेंट सेक्टर का ये तो नंबर वन प्लेयर है, बट अगर आप इसके रिटर्न्स देखोगे, पाँच पाँच साल का डेटा देखोगे, सिक्सटी थ्री परसेंट के रिटर्न्स, बहुत ही स्लो चलता है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अभी जो व्यक्ति यहाँ पे अल्ट्राटेक सीमेंट को अगर आप फिल्टरेशन लगाओगे तो उसमें अल्ट्राटेक सीमेंट नंबर वन पे आ जाता है। इसका अर्थ ये नहीं कि ये खराब है, बिल्कुल भी नहीं, बट अगर आप बहुत बड़े रिटर्न्स एक्सपेक्ट करते हो तो उस हिसाब से रिटर्न्स मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं मिल सकते, मार्केट है, होने के लिए कुछ भी हो सकता है। कंपनी बड़ा बड़ा कैपेक्स करे, मैक्सिमम ऑर्डर्स अगर इनको ही मिल जाए, ज़बरदस्त यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट देखने को मिले तो हो सकता है। बट मैं एक एवरेज नेचर की बात कर रहा हूँ। अगर आप कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे, नो डाउट ऊपर ही जाते हुए देखने को मिलेगा। इस स्टॉक को मैंने खुद भी कवर किया था, तभी ये स्टॉक चार हज़ार से भी सस्ते दाम पे देखने को मिलता था, एंड आज कितने पे आ गया है, छः हज़ार आठ सौ, मतलब सात हज़ार के करीब। तो रिटर्न्स तो बन जाते हैं, बट कंपनी स्लोली स्लोली चलती है। एंड ये लार्ज कैप टाइप की कंपनी आप चेक कर सकते हो, लगभग दो लाख करोड़ का मार्केट कैप है, इंडेक्स का स्टॉक है। तो ये कंपनियाँ खराब नहीं है। जो लोग मुझे पूछते हैं ना सवाल कि सर अल्ट्राटेक में क्या मैं निवेश करूँ, तो मैं बताना चाहूँगा दोस्तों ये कंपनियाँ स्लो चलती है, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि बड़े व्यक्ति कैसे स्लो कंपनीज में निवेश करके सेफली रिटर्न जनरेट करते हैं, इसके ऊपर एक अलग से वीडियो आ जाएगा। बट ये एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए, क्या आप इतना स्लोली मतलब चलना पसंद करोगे, देन डेफिनेटली आप इसके बारे में सोच सकते हो। अगर आपको फास्ट रिटर्न चाहिए तो फिर आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ, मैं बिजनेस हिसाब से बात नहीं कर रहा हूँ कि ये खराब कंपनी है, बिजनेस के हिसाब से अच्छी ही कंपनी है। देन मुझे पूछा जाता है सर कोलपाल कैसी कंपनी, कोलगेट अच्छी कंपनी है, बट आपका जो रिटर्न, अगर आपको क्विक रिटर्न चाहिए वो नहीं मिलेंगे। देखिए पाँच पाँच साल में कितने रिटर्न है, केवल फिफ्टी थ्री परसेंट के रिटर्न। अगर किसी के पास बहुत ज़्यादा पूंजी है एंड वो लगातार इसमें खरीदारी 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 करते ही रहेगा तो डेफिनेटली उसका जो एवरेज प्राइस है वो लोअर लेवल पे रहेगा और वो बड़ा पैसा इनमें बना लेता है। बट एक लिमिटेड पूंजी रहने वाली जो व्यक्ति रहती है, इन्वेस्टर अगर कोई रहेगा तो उसके लिए यहाँ पे देखा गया तो इन कंपनीज में बहुत बड़ा रिटर्न यूजुअली बनते हुए देखने को नहीं मिलता है। ये देखिए अगर आप चेक करोगे तो लेफ्ट टू राइट स्टॉक ऊपर ही जाएगा, बट पेस जो है वो बहुत ही धीमा हम लोग को देखने को मिल जाता है। तो इस पॉइंट को आप लोगों ने नोट करना चाहिए। तो मतलब बताने का मकसद क्या है, इन स्टॉक्स में जाने से पहले कि आप लोगों ने 10 बार विचार करना चाहिए। अभी मैरिको, मैरिको कोई खराब कंपनी नहीं है, बट अगर आप चेक करोगे इनकी जो रफ्तार है 5 साल में कितना है, 56% के रिटर्न्स, कंपैरेटिवली स्लो रहती है, सेफ स्टॉक से ये। यहाँ पे अगर आप लगातार बाइंग करते रहोगे, जैसे मैंने कहा ना कि बड़े-बड़े जो म्यूचुअल फंड्स है वो लगातार बाइंग करते रहते हैं, बाय यहाँ पे भी बाय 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 करते रहेंगे, बाय करते रहेंगे, बाय करते रहेंगे, उनका एवरेज प्राइस यहाँ पे आ जाएगा। सो अल्टीमेटली वो बेचेंगे तो उनको बड़ी पूंजी यहाँ पे मिल जाती है, चाहे फिर परसेंटेज 10-20% भी क्यों ना हो। अगर उन्होंने बहुत ही करोड़ों का अमाउंट लगाया होगा एंड करोड़ों के हिसाब से अगर आपका परसेंटेज अगर 10-20% भी होगा तो आपके रिटर्न्स भी करोड़ में ही रहेंगे। आप एक नॉर्मल चीज़ समझ लेना। तो ये इस हिसाब से उन स्टॉक्स को वो पिक करते। तो मैरिको भी खराब कंपनी नहीं, अच्छी कंपनी, बट येस बहुत ही रफ्तार नहीं मिलेगी आपको कंपैरेटिवली, वो हम लोग को धीमे धीमे करते बढ़ते हुए देखने को मिल जाता है। अगर आप इस पेस के साथ ओके हो तो फिर आप जा सकते हो। देन सिमिलर वे उसी का ही भाई, भाई मतलब सेम सेक्टर में काम करने वाला डाबर। डाबर की भी बात करें तो वैसा ही कुछ हम लोग को परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। हालांकि अगर आप चेक करोगे तो ये देखिए 5 साल में कितना है, 63% के रिटर्न्स। तो ये नहीं बोल सकते हम लोग कि ये घटिया है करके। अगर आपके पास लिमिटेड पैसा है तो डेफिनेटली आप इसमें मतलब निवेश करके आपको ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं। लिमिटेड पैसा होता है उनके पास प्रॉब्लम क्या होती है, मतलब हर किसी के पास कि हम लोग एक बार यहाँ पे बाय कर लिया, दो बार बाय कर लिया, दैट्स इट. अभी जिसके पास पैसों की खान ही है, किसके पास रहती है, इंस्टीट्यूशंस के पास, वो लगातार बाइंग उनकी जारी रहती है अच्छे स्टॉक में। इस प्रकार के उनको पता है ये स्टॉक्स तो डूबने वाले हैं तो नहीं, एंड इनका अल्टीमेटली जर्नी ऊपर ही जाएगा। वो खरीदते रहते खरीदते रहते उनका एवरेज प्राइस नीचे आ जाता है। एंड अगेन जैसे मैंने कहा कि हम लोगों को वो लगता है रिटर्न, अरे पाँच साल में कितने रिटर्न है, केवल सिक्सटी थ्री परसेंट, राइट। अगर जिसने दस हज़ार लगाया होगा तो उसके लिए 63% मतलब लिटरली टाइम वेस्ट। क्या उसने क्या मतलब इतना टाइम मतलब क्या किया क्या पाँच साल में, कुछ भी नहीं। बट किसी ने अगर यहाँ पे बहुत मतलब 100 करोड़ लगाए होंगे तो उसके हिसाब से 63% निकालना कितना होता है। तो इसलिए मैंने कहा ये बड़े पूंजी वाले जो लोग रहते हैं ना, खास करके इंस्टीट्यूशंस, उनका ये खेल रहता है, उनके लिए स्टॉक्स रहते हैं। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ये कंपनियाँ गलत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो 2000 पे ये कौन सी कंपनी, लार्सन एंड टुब्रो, 10 बार बोनस दिया है इसने। अगेन कह रहा हूँ बोनस के चक्कर में नहीं खरीदना होता है यहाँ पे कि ये कंपनी आगे भी ऐसा ही करेगी करके, बट ये भी कंपनी अच्छी है। 5 साल में यहाँ पे कितना है, 70% के रिटर्न्स। अभी एल एन टी जैसे कंपनीज में तो बिंदास यहाँ पे बाइंग चलती ही रहती है, कितना भी ये गिरे हर किसी को पता है, आज नहीं तो कल ये वापस यहाँ पे कमबैक करेगा ही करेगा, बट स्लोली स्लोली बढ़ते हुए देखने को मिल जाता है। एंड इसमें थोड़ा वॉलेटिलिटी भी रहता है, अगर आप चेक करो, थोड़ा क्या बहुत ही ज़्यादा रहता है अगर आप चेक करोगे तो, बट अल्टीमेटली स्टॉक तो जाएगा ऊपर, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर का अगर हम लोग बात करें तो ये बादशाह है हमेशा। मतलब दिन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे इनके पास 4-5 ऑर्डर तो ऐसे ही आते रहेंगे। सो, इसीलिए एल एन टी की भी बात करें, ये भी कोई ख़राब कंपनी नहीं। नेचर समझो, मैंने जो एग्जांपल आपको शुरुआत में बताया ये कंपनियां स्लो चलती है यहाँ पे, बट ज़बरदस्त सेफ्टी के साथ यहाँ पे चलती है, तो ये पॉइंट पता होना चाहिए। अभी ये कौन सा है, 6300 पे बजाज होल्डिंग, 5 साल का डेटा की बात करें, नॉट बैड, 120 मतलब ये तो एक बहुत ही अच्छी बात है, पैसा डबल कर दिया 5 साल में, एंड वो भी सेफ्टी के साथ। ये पॉइंट आपको पता चलना चाहिए। बजाज होल्डिंग थोड़ी ना डूबेगा, बजाज होल्डिंग अगर डूब गया तो बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व भी खत्म, मतलब ये अल्टीमेटली उनकी होल्डिंग कंपनी ही है। तो अगर आप चेक करोगे, ये देखिए इसकी भी जर्नी ऊपर ही रहती है यहाँ पे। एंड जैसे मैंने कहा कि जो बड़े-बड़े पूंजीपति रहते हैं वो इनमें लगातार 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 बाइंग करते रहते हैं, अल्टीमेटली उनके जो रिटर्न्स बनेंगे वो ज़बरदस्त रिटर्न्स यहाँ पे बनते हैं। सो अगर आपको इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए, जो आप मैं शुरुआत से यहाँ पे बोल रहा हूँ कि अ, अगर आपको समझना है कि ये टेक्निक क्या होती है, अ, जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा रहता है, तो आप जस्ट कमेंट सेक्शन में येस करके बोल देना, तो मैं इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा, तो आपको पता चलेगा कि मतलब कुछ लोग कमेंट्स करते भी है, सर कौन गधा होगा जो इन कंपनीज में निवेश करेगा, 5 साल में 50%, ये कौन सा स्टॉक है। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है, आपको वो टेक्निक नहीं यहाँ पे पता है, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो जस्ट आप येस बोल देना कमेंट सेक्शन में, ज़रूर इसके ऊपर भी एक वीडियो यहाँ पे, अ, Stock Market Classes के ऊपर आ जाएगा। सो चलिए थोड़ा स्पीड बढ़ा लेते हैं। ये कौन सी company, State Bank of India, अभी ये हाल ही में थोड़ा अच्छा कर रहा है यहाँ पे, 5 साल में अगर आप देखोगे 94%, जैसे मैंने कहा कि हाल ही में अच्छा किया, वरना ये भी पूरा फ्लैट ही चलता था। अगर आप इसका भी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो ये देखिए, ये तो फुल टू फ्लैट चलते हुए देखने को मिल रहा था। अभी किसी ने एक बार यहाँ पे बाइंग किया होगा, उसके तो रिटर्न्स तो लिटरली जीरो ही नजर आएंगे, बट जिसके पास बहुत पैसा है वो लगातार बाइंग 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 करते रहता है, अल्टीमेटली उसका एवरेज नीचे ही आ जाता है, और 10-15% भी अगर उसको मिल गए बड़े अमाउंट के हिसाब से तो बस उसका काम हो गया। तो टेक्निक इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वो मैं आपको ज़रूर एक्सप्लेन कर दूंगा। सो एस बी आई भी उसी कैटेगरी में आता है। देन कोटक महिंद्रा बैंक की भी अगर हम लोग बात करें, ये भी उसी कैटेगरी में आता है, 5 साल में 90% नॉट बैड। देन अगर हम लोग बात करें तो H D F C, H D F C से रिलेटेड बहुत सारे लोग गुस्सा हो जाते हैं, सर ये काहे का अच्छा कंपनी। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है, जो बड़े लोग रहते हैं उनका ये फेवरेट स्टॉक है। 5 साल में कितने है, 60%। तो ये लगातार बाइंग करते रहते हैं, अल्टीमेटली उनका करोड़ों रुपया लग जाता है, छोटा मोटा जंप मिल गया, दैट्स इट, उनका काम हो गया। सो इन स्टॉक्स में जाने से पहले आप लोगों ने विचार करना चाहिए, ये स्टॉक खराब नहीं है, इनमें से कई स्टॉक मेरे खुद के पोर्टफोलियो में यहाँ पे है और अच्छा खासा जो मेरा रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से यहाँ पे मैं वर्क यहाँ पे कर रहा हूँ। सो आशा करता हूँ जो मेन पॉइंट यहाँ पे था वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया कि ये कंपनियाँ खराब नहीं, ये कंपनियाँ क्या है, ये स्लो चलती है, राइट। एंड स्लो चलने वाली कंपनीज में रिटर्न बनाने का जो तरीका है, फॉर्मूला है, वो डिफरेंट होता है। अगेन कहना चाहूँगा, वो फॉर्मूला देखा गया तो जिनके पास थोड़ा ज़्यादा पूंजी है उनको वो फॉर्मूला सूट करता है, एंड जिनके पास फॉर्म मतलब पैसा थोड़ा कम रहेगा तो उनके लिए थोड़ी सी दिक्कतें यहाँ पे हो सकती है, बस इतना ही कहना चाहूँगा। बाकी अगर देखा गया तो ये एच डी एफ सी, कोटक, ये तो फैंटास्टिक कंपनी है। अगर 5-5 साल के रिटर्न देखोगे 90% मतलब पैसा लिटरली डबल हो रहा है, एंड वो भी पिछले एक डेढ़ साल में तो कोटक तो चला भी नहीं है, फाइनेंस सेक्टर चला भी नहीं, ये चलेंगे तो ये डेढ़ सौ दो सौ परसेंट तक लेकर जाएंगे। सो बताने का मेन जो मकसद था वो आप लोगों को समझ में यहाँ पे आया होगा। तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपको सिर्फ एक ही काम करना है, आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया, ये प्रॉपरली कमेंट सेक्शन बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।